हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे अमेरिकन फेडरल सिस्टम, अमेरिका की संघात्मक व्यवस्था, BA part second paper first. अमेरिकी शासन व्यवस्था अनेक अर्थों में मौलिक है। संविधानवाद को इसकी कई देने हैं, जिनमें संघवाद, शक्तियों के पृथक्करण और न्यायिक पुनरावलोकन प्रमुख हैं। यद्यपि न्यायिक पुनरावलोकन और संघवाद का रूप अमेरिकी नहीं, अति प्राचीन है, फिर भी इन्हें प्रकाश में लाने का श्रेय संयुक्त राज्य अमेरिका को ही है। संघात्मक राज्य के आवश्यक तत्व। हम देखते हैं कि संघात्मक राज्य के आवश्यक तत्व कौन-कौन से हैं। संघवाद का अंग्रेजी पर्यायवाची फेडरलिज्म है, जिसकी व्युत्पत्ति लैटिन भाषा के फ्यूडस शब्द से हुई है। फ्यूडस का अर्थ संधि अथवा समझौता है। इस प्रकार व्युत्पत्ति की दृष्टि से संघात्मक शासन वह शासन है जो दो या दो से अधिक स्वतंत्र राज्यों के मध्य हुए समझौते पर आधारित हो। संयुक्त राज्य अमेरिका में संघ का निर्माण, formation of a federation in the USA. यदि हम इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखें तो अमेरिका की वर्तमान संघात्मक व्यवस्था से पूर्व राज्यमंडल था, जिसकी धाराओं को 1871 ईस्वी में अपनाया गया था। राज्यमंडल तेरह सार्वभौम राज्यों का एक ढीला ढाला संगठन था। यह एक बालू की रस्सी के समान था जो राज्यों को दृढ़ता से बांध नहीं सकती थी। संविधान निर्माताओं ने एक शक्तिशाली तथा दृढ़ राष्ट्रीय सरकार की आवश्यकता महसूस की। उन्हें विश्वास हो गया कि संकटों से स्वतंत्रता की रक्षा करने और व्यापार और उद्योगों की वृद्धि के लिए एक शक्तिशाली केंद्र शासन आवश्यक है। फिर भी वे एकात्मक शासन व्यवस्था के पक्ष में नहीं थे, क्योंकि उसमें उनके स्वतंत्र अस्तित्व के विलीन होने का भय दिखाई पड़ता था। इस संकट से बचने के लिए संविधान निर्माताओं ने संघवाद का प्रस्ताव प्रस्तुत किया। संघवाद को अपनाए जाने के कारण संघात्मक व्यवस्था से स्थानीय स्वायत्त शासन और नागरिक प्रशिक्षण के लाभ प्राप्त होते हैं। दूसरा, व्यक्तिगत अधिकारों और व्यक्तिगत संपत्ति की रक्षा का यह उत्तम साधन है, क्योंकि राष्ट्रीय और राज्य सरकारों के बीच शक्ति का विभाजन दोहरी सुरक्षा प्रदान करता है। प्रत्येक राज्य स्थानीय समस्याओं को अपने तरीके से सुलझा सकता है, क्योंकि अमेरिका के राज्यों के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक हितों और समस्याओं में बहुत विभिन्नता है। तो संघवाद ही वो शासन है जिसमें प्रत्येक राज्य अपनी स्थानीय समस्याओं को अपने तरीके से सुलझा सकता है। क्योंकि अगर वो केंद्र के अधीन होगा तो केंद्र हर जगह की समस्याओं को नहीं सुलझा पाएगा। इसके अलावा संघवाद से राष्ट्र की सुरक्षा और क्षेत्रीय स्वायत्तता की रक्षा दोनों ही उद्देश्यों की प्राप्ति भी संभव थी, क्योंकि संघवाद में जब कई राज्य मिलकर के एक बड़ा राज्य बना लेते हैं तो राष्ट्र की सुरक्षा निश्चित हो जाती है और साथ ही साथ संघवाद की वजह से इस इकाइयों को जो स्वायत्तता मिलती है, उसके कारण उनकी स्वायत्तता की रक्षा भी हो जाती है। संघ निर्माण की प्रक्रियाएँ, संघ निर्माण की करीबन दो, लगभग दो प्रक्रियाएँ होती हैं, एक तो सम्मेलन के द्वारा और एक पृथक्करण के द्वारा। प्रथम प्रक्रिया जो है सम्मेलन की, उसके अनुसार कुछ स्वतंत्र राज्य राष्ट्रीय विषयों के संपादन के लिए एक केंद्रीय सरकार की स्थापना करते हैं, जैसे सुरक्षा, शांति, वैदेशिक संबंध, मुद्रा निर्माण आदि। संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड के संविधान का निर्माण सम्मेलन की प्रक्रिया से हुआ है। और जो द्वितीय प्रक्रिया है उसके अनुसार किसी एकात्मक राज्य को स्वतंत्र इकाइयों में बांट दिया जाता है और कुछ स्थानीय विषयों में उन्हें स्वतंत्र क्षेत्राधिकार प्रदान कर दिया जाता है। जैसे पूर्व सोवियत रूस में संघ का निर्माण पृथक्करण की प्रक्रिया से तथा भारत संघ का निर्माण सम्मेलन और पृथक्करण दोनों प्रक्रियाओं से हुआ है। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान में संघात्मकता के लक्षण। सबसे पहला इसमें लक्षण होता है द्वैत शासन व्यवस्था। संघात्मक सरकार का पहला लक्षण द्वैत शासन व्यवस्था है। इसमें दो प्रकार की सरकारें और दोहरा शासन यंत्र होते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में भी दो प्रकार की सरकार है, संघ सरकार और राज्य सरकार। शुरू में वहाँ सिर्फ तेरह राज्य थे, लेकिन आज उनकी संख्या पचास है। अमेरिकी संविधान एक सतत संघ संविधान है, क्योंकि इसके संघात्मक स्वरूप को समाप्त नहीं किया जा सकता और ना ही किसी राज्य के अस्तित्व को ही मिटाया जा सकता है। अमेरिका में संविधान के अतिरिक्त प्रत्येक राज्य का, यानी संघ की प्रत्येक इकाई का अपना संविधान भी है। केवल शर्त यह है कि प्रत्येक राज्य में या प्रत्येक इकाई में सरकार का स्वरूप गणतंत्रात्मक होना चाहिए तथा राज्य के संविधान को संघीय संविधान की व्यवस्थाओं के प्रतिकूल नहीं होना चाहिए। इसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ दोनों सरकारों का पृथक पृथक संगठन है। दो नागरिकता, दो न्यायपालिका और दो प्रशासन यंत्र हैं। जबकि हमारे भारत देश में एक नागरिकता, एक न्यायपालिका तथा अधिकांशतः एक प्रशासन यंत्र है।
यहाँ ये ध्यान रखना चाहिए कि दोनों सरकारें एक दूसरे पर आश्रित नहीं हैं। दोनों का अस्तित्व प्रथम एवं पृथक और स्वतंत्र है। अपने अस्तित्व के लिए वो एक दूसरे पर निर्भर नहीं करती, बल्कि समझौते के शब्दों अर्थात संविधान पर आश्रित हैं। उनका निर्माण संविधान द्वारा होता है। इस प्रकार संघात्मक सरकार की मान्यता है कि संघ तथा राज्य सरकार एक दूसरे के अधीन ना हो, बल्कि समस्तरीय हों। फिर संघात्मक शासन का एक लक्षण है शक्तियों का वितरण। संघात्मक शासन की एक विशेषता यह है कि केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा होता है। शक्ति विभाजन के लिए विभाजन की विधियाँ अपनाई जाती हैं। अमेरिकी संविधान में गणना और अवशेष के सिद्धांत पर केंद्र की शक्तियों को लिपिबद्ध कर दिया गया है और शेष शक्तियाँ राज्य सरकारों में निहित हैं। कनाडा में राज्य की शक्तियों का उल्लेख करके अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र को दे दी गई हैं और भारत में राज्य और सरकारों की शक्तियों की सूची के अतिरिक्त एक समवर्ती सूची भी है जिस पर दोनों को समान अधिकार हैं और अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र में निहित हैं। इसकी तीसरी विशेषता हम ये देखते हैं कि यहाँ संविधान सर्वोच्च होता है। संविधान अमेरिका में संविधान सर्वोच्च है। अमेरिकी संविधान की धारा छः में यह घोषणा की गई है कि संविधान देश की सर्वोच्च विधि है। संविधान ही संघ सरकार या राज्य सरकारों में शासन शक्तियों का विभाजन करता है, अतः शक्तियों के अतिक्रमण का अर्थ संविधान का अतिक्रमण है। संविधान की सर्वोच्चता का दूसरा अर्थ है कि संविधान की विधियाँ साधारण विधियों से उच्च हैं। संवैधानिक विधियों के निर्माण और परिवर्तन की विधि साधारण विधियों के निर्माण और परिवर्तन की विधि से भिन्न है। इसी कारण संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान दुष्परिवर्तनशील है, क्योंकि उसके संशोधन की प्रक्रिया अत्यंत जटिल है और इंग्लैंड के विपरीत सामान्य विधि निर्माण की प्रक्रिया से पूर्णतया भिन्न है। इसके अतिरिक्त संविधान सर्वोच्च इसलिए भी है क्योंकि वो लिखित है, यानी कि संविधान सुनिश्चित, स्पष्ट और पूर्व निर्धारित है। इसके बाद हम देखते हैं कि स्वतंत्र न्यायपालिका भी संघात्मक व्यवस्था का ही एक महत्वपूर्ण अंग होता है। संघात्मक राज्य का संविधान क्योंकि लिखित होता है, अतः केंद्र और राज्यों के अधिकार संविधान द्वारा निर्धारित कर दिए जाते हैं। इसीलिए केंद्र और राज्यों के बीच उत्पन्न होने वाले विवादों के निर्णय के लिए एक स्वतंत्र न्यायपालिका होती है। यह न्यायपालिका संवैधानिक विधियों की व्याख्या करती है, पारस्परिक विवादों का निर्णय करती है तथा शासन की विधियों और कार्यों की संवैधानिकता की जाँच करती है। इस प्रकार न्यायपालिका संविधान की सर्वोच्चता की संरक्षक होती है। संयुक्त राज्य में सर्वोच्च न्यायालय इन कार्यों का संपादन करता है। भारत में भी सर्वोच्च न्यायालय इस कार्य को सीमित अंश में करता है, लेकिन स्विट्जरलैंड और पूर्व सोवियत संघ में न्यायपालिका के जिम्मे यह उत्तरदायित्व नहीं था।
राष्ट्रीय सरकार की शक्तियों में वृद्धि। अब हम देखते हैं कि संघात्मक शासन व्यवस्था होते हुए भी अमेरिका में राष्ट्रीय सरकार यानी केंद्र सरकार की शक्तियों में वृद्धि होती जा रही है। यानी कि संघात्मक व्यवस्था में केंद्र और इकाइयों की सरकारें समस्तरीय होती हैं, उनमें शक्तियों का बंटवारा कर दिया जाता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे विकास होता जा रहा है वैसे वैसे केंद्र सरकार की शक्तियाँ अधिक बढ़ती जा रही हैं। तो इसका कारण ये, पहला तो ये कि मौलिक विकास, अमेरिकी संविधान लिखित तो है ही, साथ साथ विकसित भी है। राष्ट्रीय सरकार की शक्तियों में वृद्धि सबसे महत्वपूर्ण विकास है। प्रारंभ में राज्य सरकारों को शक्तिशाली समझा जाता था, लेकिन आने वाले वर्षों में विकास की प्रवृत्ति कुछ और रही। राज्य सरकारों की अपेक्षा संघ सरकार की शक्ति में अपूर्व वृद्धि हुई और सत्रह सौ नवासी के बाद इस अल्प अकाल्पनिक विकास के अनेक कारण हैं। पहला है आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन। राष्ट्र के क्षेत्र का विस्तार, जनसंख्या की वृद्धि और आर्थिक तथा सामाजिक संगठनों का बढ़ता हुआ पेचीदापन यानी जटिलता, यह तथ्य इस विकास के लिए प्रारंभिक रूप में उत्तरदायी हैं। शुरू शुरू में वाशिंगटन और जेफरसन की सरकारों के कार्य बहुत कम थे तथा उनका क्षेत्र बहुत सीमित था, लेकिन धीरे धीरे इनका क्षेत्र विस्तृत होने लगा। लुधियाना और पश्चिमी तट के क्षेत्र संयुक्त राज्य के अंतर्गत आ गए। 1850 के बाद जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ी, शहरों का विकास हुआ, उद्योगों की स्थापना हुई, आवागमन के साधन बढ़े, लोगों का स्थानांतरण होने लगा और जीवन का रूप पेचीदा हो गया। व्यवसाय और आवागमन ने देश के कोने कोने को संबद्ध कर दिया। बड़े बड़े निगमों, कंपनियों, विश्व युद्ध और आर्थिक संकटों को सुलझाना राज्य सरकारों के बस की बात नहीं रही। राष्ट्रीय सरकार की, राष्ट्रीय सरकार ही बृहद पैमाने पर इन समस्याओं और संकटों का सामना कर सकती थी। अतः संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे वृहद क्षेत्र और जनसंख्या वाले देश के लिए एक शक्तिशाली केंद्र सरकार की स्थापना अनिवार्य और अवश्यंभावी हो गया। इसके बाद संवैधानिक संशोधन का भी काफ़ी प्रभाव पड़ा है। संवैधानिक संशोधन का भी राष्ट्रीय शक्ति के विकास में पर्याप्त सहयोग रहा है। चौदहवां संशोधन नागरिकता का राष्ट्रीयकरण करता है और राज्यों पर अनेक प्रतिबंध लगाता है। दसवां संशोधन राष्ट्रीय सरकार को आयकर लगाने का अधिकार देता है और इस विधि से धन के विभाजन पर नियंत्रण भी लगाता है। पंद्रहवां और उन्नीसवां संशोधन मताधिकार का राष्ट्रीयकरण करते हैं। इस प्रकार इसने भी संघ सरकार की शक्ति को बढ़ाया है।
इसके बाद हम ये देखते हैं कि वहाँ निहित शक्तियों का जो सिद्धांत है, उससे भी केंद्र सरकार की शक्तियाँ अत्यंत विस्तृत हो गई हैं। सबसे महत्वपूर्ण कारण है संवैधानिक व्याख्या, जिसके संबंध में अंतिम शब्द संघ के पदाधिकारियों के होते हैं। इस सिद्धांत को वैज्ञानिक मान्यता चीफ जस्टिस मार्शल ने प्रदान की। मार्शल ने उदारतापूर्वक संविधान की व्याख्या की। उसने मैकुलोच बनाम मैरीलैंड नामक मुकदमे में जो 1819 में हुआ था, उसमें राष्ट्रीय सरकार को के प्रदत्त अधिकारों की व्याख्या की तथा अंतर्निहित अधिकार के सिद्धांत की पुष्टि की। मार्शल ने कहा था कि निस्संदेह सरकार की शक्तियाँ सीमित हैं और वह अपनी शक्तियों का अतिक्रमण नहीं कर सकती है, लेकिन इन शक्तियों को कार्यरूप देने के लिए आवश्यक है कि राष्ट्रीय विधायिका सभा को साधन संबंध में पर्याप्त क्षेत्राधिकार दिया जाए, जिससे कि वह अपने उच्च कर्तव्यों का अधिकतम मात्रा में जनता की भलाई के पक्ष में पालन कर सके। मार्शल के मत में संघ सरकार ने अपनी शक्तियों के प्रयोग के लिए अन्य अंतर्निहित शक्तियाँ भी प्राप्त कर ली हैं। यानी उनके कहने का मतलब यह है कि संघ सरकार अपनी शक्तियों का अतिक्रमण तो नहीं कर सकती, लेकिन अगर इन शक्तियों को लागू करना है तो उसको पर्याप्त क्षेत्राधिकार दिया जाना चाहिए ताकि वो जनता की भलाई के काम कर सके और अपने कर्तव्यों का पालन कर सके। इस निहित शक्तियों के सिद्धांत के कारण केंद्र सरकार की शक्तियाँ अत्यंत विस्तृत हो गई हैं। इस प्रकार तात्पर्य यह है कि संविधान निर्माताओं ने कांग्रेस को ऐसी समस्त विधियों के निर्माण की शक्ति दी है जो संविधान के उपबंधों, संविधान की शब्दावली और भावना के अनुसार ठोस उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आवश्यक और उचित है। यानी कि कांग्रेस ऐसी विधियाँ बना तो सकती है, लेकिन वो संविधान के अनुसार ही होनी चाहिए। मार्शल द्वारा प्रतिपादित यह सिद्धांत आज सर्वमान्य है। इस सिद्धांत के फलस्वरूप राष्ट्रीय सरकार की शक्ति में पर्याप्त वृद्धि हुई है। इसी शक्ति के आधार पर कांग्रेस ने राष्ट्रीय बैंक, रिजर्व बैंक और अन्य निगमों की स्थापना की है। स्थल, जल तथा वायु मार्गों पर नियंत्रण किया है। तार, टेलीफोन तथा रेडियो संबंधी विधियों का निर्माण किया। विद्युत, तेल आदि के स्थानांतरण को नियंत्रित किया है। विदेशी जासूसों के लिए कठोर दंड की व्यवस्था की। वित्त और साख पर नियंत्रण रखने के लिए राष्ट्रीय पैमाने पर कृषि को नियमित करने के लिए, राष्ट्रीय उद्योग को स्वस्थ बनाने के लिए और बेकारी बुढ़ापे में पेंशन आदि की व्यवस्था के लिए कई विधियाँ बनाई। इस प्रकार निहित शक्तियों के सिद्धांत द्वारा केंद्रीय सरकार की शक्ति में अपार वृद्धि हुई है। इसके बाद हम ये देखते हैं कि अब जो स्थिति है वो ये कि केंद्र सरकार राज्यों से ज़्यादा शक्तिशाली तो है, लेकिन संघ राज्य सहकारिता की की प्रवृत्ति देखी जाती है। राष्ट्रीय शक्ति की वृद्धि का एक कारण संघ राज्य सहयोग भी है। सहयोग के अनेक रूप हैं कभी कभी यह ऐच्छिक होता है, जैसे संघ सरकार द्वारा कृषि, शिक्षा आदि क्षेत्रों में कोई अन्वेषण होता है तो राज्य सरकार भी उसका प्रयोग करती है। और कभी कभी वाशिंगटन से राज्य सरकारों की बेकारी दूर करने या नागरिक सुरक्षा की व्यवस्था कर आदि के लिए निवेदन किया जाता है। कभी कभी राज्यों को ऐसी विधियाँ बनाने और उन्हें लागू करने की शक्ति भी दी जाती है, जिसे वे अपनी शक्ति के शक्ति के अंतर्गत नहीं कर सकते थे। कभी कभी सरकार द्वारा राज्य सरकारों को विशेष कार्यों की पूर्ति के लिए अनुदान दिया जाता है।
दूसरी ओर राज्य सरकारों की ओर से भी सहयोग मिलता है। उनके अधिकारी राज्य और स्थानीय चुनाव के साथ संघीय चुनाव का भी पुनर्निरीक्षण करते हैं। उनके अधिकारी कतिपय संघीय कानूनों को लागू करते हैं, जैसे सामाजिक और सुरक्षा विधि, पारिश्रमिक और घंटा विधि यानी वेजेस एंड आवर्स एक्ट आदि। आज हैमिल्टन का राष्ट्रीय और राज्य सरकारों की प्रतिद्वंदिता संबंधी सिद्धांत गलत सिद्ध हो गया है। ऐसा अमेरिकी राष्ट्र बन गया है जिसमें संघ और राज्यों के हित अधिक सामान्य हैं और सामान्य हित के लिए उनमें सहयोग की अधिक संभावना है। यानी कि प्रतिद्वंदिता नहीं है, बल्कि उनके हित अधिक <clears throat> सामान्य है, यानी एक दूसरे के पूरक हैं। इस संभावना का परिणाम है केंद्र की शक्ति में वृद्धि। राज्य सरकार धीरे धीरे अनेक क्षेत्रों में एक सहयोगी संस्था मात्र बनकर रह गई है। अतः संघ राज्य सहयोग भी संघीय सर्वोपरिता का कारण है। Thank you.